जैहीं दोस्तों इंडिया नेवी के और से SSR के ओनलाइन फोरम हो शुरूज के हैं 14 सोपदों पर ओनलाइन फोरम शुरूज के हैं इस वीडियो मापको रेटेशन से लेकर प्रिंट तक का कम्पलीट प्रोसेस दिखाऊँगा स्टैब बाई स्टैब कैसे अपना ओनलाइन फोरम आपको फिलप करना है बिना किसी गलती के सिर्फ आपस रिक्वेस्ट आप वीडियो को अन तक जरूर देखते रहें वीडियो को स्की मत करना बिल्कुल भी क्योंकि इसमें कुछ ऐसे पॉइंट दिये गए हैं जिसको जानना आपके लिए बोग जरूर है इसलिए आप वीडियो को अन तक जरूर देखते रहें वीडियो को स्टार्ट करते हैं इंडिया नियवी की और से SSR के ओनलाइन फोरम हो सरूर उचके हैं तो वीडियो को सुरू करते हैं उससे पहले मैं आपको कुछ इसमें बेस्टिक जानकारी दे दूँ जैसे कि नेवी में अगनिवीर के SSR की बढ़ती है उसके बाद इसमें जो वेकैंसी है चोदा सो वेकैंसी आपकी दी गई है जिस पर आपको तीर जार पर मन्त सैलरी मिलेग तो आप तेलिगर हम जो हैं जिरू कर ले ना वहाँ पर आपको हर गवर्मेंट जो आपकी जानकारी अपडेट दी जाती है अपलिकेशन फीस की बात करें तो किसी भी कटेगरी की कोई फीस नहीं है आल कटेगरी के लिए 9 फीसेश में लाश्ट टेट की बात करें तो 17 दिस पांच के बीच कंडेट इसके लिए अपलाई कर सकते हैं इसमें वेकेंशी आपकी 1400 वेकेंशी दीगी 1120 वेकेंशी मेल कंडेट की 240 वेकेंशी फीमेल कंडेट की दोनों कंडेट इसके लिए अपलाई कर सकते हैं मेल और फीमेल दोनों कंडेट अपलाई कर सकते हैं क्वालि स्टेट्टो वाकेंसी कोडिंगा अप चयार टाइम से कोडिंगं आब लिश्ट्र्रिस्टे जाएंगे इसमें आप कर रेसाग पर्टा उसके बाद का पाइन सेलेकशन होगा आपको प्लैंपिलान करके दिखा देता हूं लेक्रिवे को लागव नाल्स का बाद यह जो आपको QT PIN दियागा है यहां पर डाल के आपको save पर click करना होगा ने के जैसे आप save कर देते हैं उसके बाद यहांपर आपका आप पूछ रहान तो यहाँ पर आपको क्लिक करना होगा अगर आपका पहले से सा में अनुर्धि इसके बाद यहां पर आपके बस दो सनाते ही आप अपना अकाउंट है वो अकाउंट जो अधार काड़ के साथ उपन करना साथ है या विदाउट अधार काड़ के साथ तो मैंने विदाउट कर लिया है तो उसके बाद आपको ID देनी होगी है आपको सेव करेंगे आपको सेव करेंगा उसके बाद आपकी डिटेल आपको डालनी होगी जैसे कि यहां पर अपना फर्स्ट नेम डाल देंगे जो भी टैंथ क्लास की मारक शीट में वही डिटेल आपको फिलब करनी है मैं आपको step by step बताऊँगा इसलिए आप वीडियो को complete चूर देंगे यहां पर अपना फर्स्ट नेम डाल देंगे मिडल नेम तो डाल सकते हैं नहीं तो आप इसे blank चोड़ देंगे last name मैं तो डाल देंगे नहीं तो आप इसे blank चोड़ सकते हैं उसके बाद अपना mobile नम पर डालना आपको उसके बाद अपने फादर का मदर का नाम डाल देना है एक का नाम आपको डालना है यापर उसके बाद garden का ना मैं तो डाल देंगे नहीं तो आप इसे blank छोड़ सकते हैं pen card है तो यहाँ पर डाल देंगे नहीं तो आप इसे blank छोड़ सकते हैं यहाँ पर अपने date over डाल देनी है जो भी 10th class की mark sheet में है वो यह date over थी यहाँ पर आपको fill up करनी है उसके बाद nationality यहाँ पर इंडिया select कर लेंगा आपका domi cell हो की state का है तो यहाँ पर अपने coding आप select कर लेंगे जिस भी state का आपका domi cell है उसके बाद अपना gender select कर लेना आपको male है या female candidate है उसके बाद आप married है है या single है तो यहाँ पर अपने coding आप select कर लेंगे उसके बाद identification marks यहाँ पर आपको डालना है एक mandatory है एक को आप blank भी छोड़ सकते हैं लेकिन आपको एक डालना compulsory है तो यहाँ पर आपको डालना होगा आपके सरीर पर कोई भी निसान या तिल है उसके बाद आपसे पूछ रहा है आपके पास दार काड है तो यहाँ पर yes कर सकते हैं अगर नहीं है तो आप नो भी कर सकते हैं उसके बाद आपस पूछ रहा है तो यहाँ पर yes कर देंगे नहीं तो आप नो भी कर सकते हैं उसके बाद आपस पूछ रहा है यूँ है वो ट्राइडी आपके पास वो ट्राइडी है तो यहां पर यह भी अपने इकोडिंग यह सनों कर सकते हैं आपके पास पास्पोट है तो यहां पर यह सनों पने कोडिंग कर सकते हैं आपके पास राशनिकार है तो यहां पर यह सनों पने कोडिंग उसके लिए आप क आपने higher qualification कर रखी हैं तो यहां पर सभी आपको qualification देखने को मिल जाती है तो अपने coding आप slack कर लेंगे से जैसे कि मैंने plus two डाल दिया है तो उसके बाद stream यहां पर slack कर लेंगे अपने PCM physics chemistry math के साथ या physics math biology के साथ तो आप अपने coding स्लैक कर लेंगे उसके बाद additional कोई qualification है तो यहां पर उसके detail आप डाल देंगे कोई बीए additional qualification है तो डाल सकते नहीं तो आप इसे blank छोड़ सकते हैं उसके बाद यहां पर account detail पर आपको click करना होगा जैसे account detail पर click करेंगे उसके बाद यहां पर अपनी email डालनी आपको और एक password डाल देना है पासवड़ को आप मस आपको जो इन डालना है है उसके बाद आई humor को सेट कर लेंगा और उसके बाद आपको सेव पर क्लिक करना है यहांपर विश्म करना है कि जैसे सेड़ खरते हैं उसके बाद आपका पाउंट है उसके बाद आपको दो बार से आना यहांपर अपनी स्टेट आपको सलेक करना ही दो बार से और जो आपने मुबाइल नंबर दिया उस पर एक o tp सेंड किया गाए और email आई डिर भी ऄपने site लोगर साने को पांचा और गास लोगनान यहाँ पर पर क्लिक करना है है उसके बाद नीचे उटी यहाँ पर और देखें के बीना है यहाँ पर यपार करेक है आपको ही ऑरक्षोग साने हैंना है उसके बाद यांसे आप Wasp लोगिन करते हैं उसके बाद यहांसे आपको अपने मीकरूड हो डाले कोंडिए आपको अपने कोडिबा निर कोडिगे ऐसके भाद यहांसे आपको सब्जेक्ट दिया है, टोटल माक्स यहां पर डालने हैं, और टेक्स माक्स यहां पर डालने हैं, जैसे इंगलिस में आपके कितने नमबर थे हैं, यहां पर डालने हैं, पीजिक्स में कितने थे हैं, यहां पर आपको डालना है, कमेश्ट्री में कितने थे हैं, यहां पर आप यहां पर आपको डालना है उसके बाद यहां से state conduct exam यहां पर अपने कोडिंग आप स्लैक कर लेंगे उसके बाद आपको नीच और ने किम बोड कंड़ेक्ट यहाँ से आप स्टेट बोड स्लैक कर लेंगे पने जो भी आप हैं उसके बाद 10th class की qualification आपको डाल लेंगे यहाँ पर आप 10th class की जो total marks औरोब tanks marks यहाँ पर डाल देंगे उसके बाद आपको नीच एड़ना यहाँ से mark seat का serial number यहाँ पर डालना है state conduct exam यहाँ पर आप select कर लेंगे उसके बाद आपको नीच जड़ना यहाँ से board select कर लेंगे आपने जिस board से किये 10th class की जो से mark seat हो यहाँ पर upload करनी आपको PDF में upload करनी maximum size एक MB रखागा इसके लिए उसके बाद यहाँ से passing certificate यहाँ पर upload करना maximum size एक MB रखागा इसके लिए भी उसके बाद जो ही आपको cap ça दिया गया है यहाँ पर flip करना और save वपर आपको click करना है देखे जैसे ही आप save करते हैं उसके बाद आपका data后 save हो चुका है उसके बाद यहाँ से अपना permanent address आपको डालना है जो आपका permanent address है उसके बाद यहां से अपने state आप स्लेक्ट करेंगे जो भी आपकी state है अलिए एक अंडेट इसके लिए अपला ही कर सकते हैं उसके बाद अपना district आपको स्लेक्ट करना है यहां पर थोड़ा आपको wait कर लेना है loading और start हो चकी है यहां पर अपना district डाल देना है उसके बाद यहां पर अपना pin code नंबर आपको डाल देना है जो भी आपका pin code नंबर है उसके बाद आप नीचे आएंगे यहां अगर आपका present और permanent date same है तो यहां से CMS पर आपको click करना है जैसे CMS पर आप click करेंगे उसके बाद आपको नीचे आणा है यहां से अपने document आपको upload करने है जैसे कि यहां पर अपना photo आपको upload करेंगे maximum size रखागा है 120 के लिए उसके बाद यहां से अपने signature आपको upload करने maximum size 120 के लिए उसके बाद state resident proof यहां से domain cell आपको upload करना है यहां आपको PDF में upload करना है यह आपका नाम है यह आपकी email id यह आपका date over थे आपका gender mail है देखें कुछ भी edit करना चाहते हैं तो यहीं से आप password change कर सकते हैं education qualification change कर सकते हैं यहां से आप edit कर सकते हैं उसके बाद यहां से अपडेट व्यार वेरिफाई अपडेट अधार card पर भी आप click कर सकते हैं और देखें जो आपके फोर में 15 तारिक से start होंगे उसके बाद आपको यहां से देखिए current opportunity यहां पर आपको click करेंगे आप जैसे इस पर आप click करेंगे उसके बाद आपको थोड़ा वेट कर लेना है यहां पर आपके फोर में यहीं से आपके फोर म स्टार्ट होंगे आपका राइटेशन complete होने के बाद देखिए यहां पर आपके अगनिवेर की जो स्कीम है उसके 15 तारिक से आपके SSR के पोर म स्ट होगा उमेद करता हूँ आपको वीडियो अच्छी लेगे अच्छी लेगे अच्छी लेगे उता लाइक जरू करें और चैनल पे नेयों चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइक जरू दबा लेना अब यह किसी को डाउट हो तो आप कोमेंट करके पूश सकते हैं आज इस यहां पर आपको दो आपको दिखते हैं यहां पर आपको दिखता है गिनिवीर का तो आप अगनी पर पर क्लिक करेंगे तो क्लिक करने के बाद आपके पास 100 जो है जो करन्ट अपर जिसके SSR के पोरम है वो यहीं पर लिंक एक्टिवेट होगा तो यहां पर भी लिंक पास आपका लिंक एक्टिवेट होगा यहां पर सिर्फ आपको कलिक करके और यहां पर समिट करना आपका पोरम और से वी डीटेल आपने पी लब कर दी पहले तो यहां पर सिर्फ आपको जो है अपली अपलाई पर कलिक करके और पोरम आपको समिट कर देना प्रेंट आउट आपको निकालना है बेसिंग.